दोस्तों अगर आप truecaller चलाते हो तो आज मैं आपको truecaller की कुछ ऐसी बातें बताने वाला हूं जिससे जानने के बाद शायद आप truecaller डिलीट भी कर सकते हो। दोस्तों truecaller जो है कुछ ऐसी प्राइवेसी को शो कर देता है जिससे आपका truecaller तो हैक होगा ही और आपका फ़ोन भी हैक हो सकता है। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि truecaller जो है क्या क्या प्राइवेसी को दूसरों को शो कर देता है। अगर प्राइवेसी को शो कर देता है तो उससे कैसे बच सकते हैं, तो चलिए दोस्तों जानते हैं।
दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आपको आ जाना अपने truecaller एप्लीकेशन के अंदर। जैसे आते हो गाइस कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आने के बाद गाइस आप किसी भी नंबर पे क्लिक करते हो, जैसे कि मैं इस नंबर पे क्लिक करता हूँ तो इस नंबर पे जैसे क्लिक करता हूँ गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो ऊपर में इनका जो लास्ट सीन जो है वो शो कर रहा है, इसका प्राइवेसी जो है वो शो कर रहा है। ऐसे में होगा क्या गाइस, अगर आपका प्राइवेसी जो है अगर शो करता है तो ऐसे में ये इस बंदे ने अगर आपको कॉल करता है और आ, अगर आप चाहते हो कि इसका फ़ोन को नहीं उठाना तो इसका करते हो क्या गाइस, इसका फ़ोन को बजने देते हो। ऐसे में कुछ देर बाद जो है अगर आपको कोई और बंदा जो कॉल कर देता है तो आप उनकी कॉल को रिसीव कर लेते हो। तो ऐसे में ये बंदा जो है गाइस अगर आपको truecaller पे देखा तो यहाँ पर आकर के पता कर सकता है कि ये बंदा जो है मेरा कॉल को नहीं उठा रहा है और किसी दूसरे का फ़ोन उठा रहा है। तो ऐसे में होगा क्या गाइस, ये, ये बंदा जो है आपसे नाराज़ हो सकता है। तो ऐसे में गाइस आप जो है इस प्राइवेसी को आप प्राइवेट भी कर सकते हो, इस प्राइवेसी को आप अपने पास भी रख सकते हो। वो कैसे रख सकते हो गाइस, उसके लिए आपको आ जाना बैक। बैक आने के बाद गाइस यहाँ पे ऊपर में आपको थ्री डॉट मिलेगा, थ्री डॉट मिलेगा गाइस, थ्री डॉट पे सिंपल आपको कर देना क्लिक। उसके बाद गाइस आपको आ जाना नीचे। नीचे आने के बाद गाइस यहाँ पे आपको मिल जाएगा सेटिंग्स का ऑप्शन, तो सिंपल आपको कर देना सेटिंग्स पे क्लिक। जैसे आप सेटिंग्स पे क्लिक करते हो गाइस उसके बाद आपको आ जाना है नीचे। नीचे आने के बाद गाइस यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा क्या कि प्राइवेसी का, प्राइवेसी सेंटर। तो सिंपल आपको नीचे में प्राइवेसी सेंटर पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ जो फर्स्ट ऑप्शन है क्या, अवेलेबिलिटी, तो सिंपल आपको अवेलेबिलिटी को ऑफ कर देना है। ऑफ करने के बाद गाइस यहाँ से आप आ जाओ बैक, ठीक है। बैक आने के बाद गाइस ये जो है आपका जो है लास्ट सीन जो है अब जो है किसी और को नहीं दिखेगा, वो लास्ट सीन सिर्फ आपको ही दिख सकता है और किसी भी बंदे को आपका लास्ट सीन शो नहीं करेगा। तो उसके बाद गाइस इस जो है truecaller की एक और खासियत है कि जैसे मैं गाइस मैं किसी भी नंबर पे क्लिक करता हूँ, जैसे कि इसी नंबर पे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप नीचे पे देख सकते हो कि इनकी जो है जीमेल शो कर रहा है मेरे पास, और ये कौन सा सिम चला रहा है वो भी शो कर रहा है, और ये क्या-क्या चलाता है गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये बंदा जो है जो इसका जीमेल क्या है, और ये टेलीग्राम भी चलाता है और ये व्हाट्सअप भी चला रहा है, ये व्हाट्सअप का बिजनेस चला रहा है या व्हाट्सअप क्या चला रहा है, वो भी सारी की सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर ये जो truecaller यहाँ पे दे रहा है, यहाँ पे देख सकते हो गाइस। और ये जीमेल से गाइस, जीमेल से होता क्या है कि जीमेल से आपका फ़ोन हैक भी कर सकता है और जीमेल से आपका जो truecaller तो हैक कर सकता है और आपका फ़ोन भी हैक कर सकता है। ऐसे में गाइस आप जो है इस जीमेल को, आप अपनी जीमेल को जो है वहाँ पर जो है ऑफ कर सकते हो, प्राइवेट कर सकते हो। वो कैसे कर सकते हो गाइस, उसके लिए आपको आ जाना बैक। बैक आने के बाद गाइस सिंपल आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना, फिर से आपको जाना है सेटिंग्स पे। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको आ जाना है फिर से प्राइवेसी सेंटर पे, और यहाँ से आपको नीचे में मिल जाएगा क्या, अलाउ truecaller और any else my call partners to improve spam deletion. इसको सिंपल आपको कर देना ऑफ। ऑफ जैसे कर देते हो गाइस, यहाँ पर जो है आपका जो है आपके truecaller का कोई भी ना तो आपका लास्ट सीन शो करेगा, ना ही आपका जो है जीमेल किसी दूसरे को शो करेगा। तो ऐसे गाइस आप जो है अपने truecaller की प्राइवेसी को बिल्कुल छिपा सकते हो। तो आई होप कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलना दोस्तों। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।